अप्स्टॉक्स कैमेरा पर्मिशन प्राब्लम हाई वेलकम इन दिस वीडियो अगर आपने इस वीडियो पर क्लिक कर आए तो जुरूर आप इस स्टेप पर होंगे और आपको यह एरर आ रहा होगा यहां पर आप पर्मिशन अलाओ कर दीजिये यहां पर जैसे की जो स्टेप्स लिखिए कि आप सेटिंग्स में जाए और एप्लिकेशन में जाए एप में उसके बाद यहां पर आप मैनेज अप पर जाए और गूगल क्रॉम को सिलेक करके आप उसकी पर्मिशन अलाओ कर तो हमने यहाँ पर जाकर देखते हैं कि already allowed है और upstock application जो है यहाँ पर मैं search कर लेता हूँ upstock तो यहाँ पर जो upstock की permission है app permission वो भी allow है बट उसके बाद भी यह error आ रहा है सभी को तो मैं आपको इसका solution बताने वाला हूँ simple सा step से कुछ follow करना है आपको देखिए यहाँ पर आपको पहले तो settings में जाकर अगर not allowed है तो आपको इनको allow करना है app permission को कैसे आप allow करेंगे आप upstock पर जाएए यहाँ पर camera पर click कीजिए और यहाँ पर deny होगा तो यहाँ पर allow पर click कीजिए लोकिशन पर भी deny होगा तो allow पर आप click कीजिए इतना आप करते हैं उसके बाद आपको back चले जाना है और Google Chrome के साथ भी same करना है इस वीडियो को last तक देखिएगा तब ही आपको इसका solution मिल पाएगा उसके आप Google Chrome में भी same deny होगा तो इसको allow कर देना है और अगर allow होगा तो already allow ही रहने देना अब होता क्या है मैं आपको बताता हूँ यह permissions allow करने के बाद भी error आ रहे हैं जिसे कि अब यह फिर से load हो रहा है अब हम इसे check करते हैं कि permission allow करने के बाद भी यह error आ रहा है या फिर नहीं देखिए permission allow करने के बाद भी error आ रहा है इसका मतलब यह नहीं है कि आप उन permissions को allow नहीं करेंगे वो भी required है बट इसके सासत एक step or required है आपको क्या करना है यहाँ पर three lines पर click करना है या फिर इसको as it is छोड़ देना है आपको अपना google chrome open करना है और उसके बाद यहाँ पर यह three lines पर click करके settings में चले जाना है google chrome की और यहाँ पर आपको privacy and security का option मिलेगा so I'm so sorry यहाँ पर आपको एक option मिलेगा site settings का so यहाँ पर आपको camera पर click करना है और आपको दिखेगा blocked one so यह वाली जो upstocks.com है यह block हो चुका है google chrome की तरफ से अब एसा क्यों हुआ है because permission तो allow नहीं थी पहले allow नहीं थी और आपने इस particular website को use कर रहा है तो क्या करता है google automatically इस particular website को block कर दिया google ने so इसलिए ही permission allow करने के बाद भी वो error आपको show कर रहा है अब देखिए आप हम back करते हैं और फिर से हम try करते हैं कि यह फिर से error आ रहा है या फिर नहीं तो आप इसको refresh कर दीजे और इसके फिर से next पर click कीजे और इसके आप got it यह देखिए आपकी जो permission है वो successfully allow हो चुकी है और आपको कोई भी error नहीं आने वाला है अगर आप इन steps को follow कर लेते हैं तो ठीक है अब आप अपनी अच्छी straight picture click कर सकते हैं और अपना जो demate account है वो open कर सकते हैं अगर आपको कुछ extra amount चाहिए अपने demate account में extra cashback चाहिए तो नीचे जो link है आप उससे signing कर सकते हैं उससे अपना account create कर सकते हैं तो आपको जो भी 50 से लेकर 500 तक के जो बीच का कुछ भी amount आपको मिल सकता है आपके demate account में आपको जो दी गई है link description में आप उसके थुरू भी account create कर सकते हैं गैस आपके लिए एक offer है description में upstocks account demate account ओपन करने वाली एक link दी हुई है अगर आप उस link के थुरू अपना account successfully create करके मुझे screenshot send करते हैं whatsapp पर और आपका नाम और registered number ये तीन चीज़ send करते हैं verify करने के वाद मैं आपको 100 rupees phone paper पर provide करवाऊंगा अगर आप successfully account create कर लेते हैं with all kvices so यहाँ पर आपका only screenshot send करना है मैं आपको बता जीता हूँ क्या क्या documents लगते हैं आपका bank account detail लगती है आधर card और pen card ये अगर आपके पास 3 document है तो आप eligible है 100 rupees के लिए procedure करने में कुछ error आता है तो आप मुझे instagram पर screenshot send कर सकते हैं एक मिट के अंदर आपको उसके regarding reply मिल जाएगा I hope you like the video please do like and subscribe my channel for more updates Thank you for watching this video